नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सरकारी स्कूलों के समय में होगा बदलाव। Jharkhand के सरकारी स्कूलों की टाइमिंग में बदलाव होगा। सुबह 6:30 बजे से 11:30 बजे या फिर 12 बजे तक स्कूलों का संचालन हो सकेगा। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसकी तैयारी कर रहा है। वर्तमान में सुबह 7 बजे से 1 बजे तक स्कूलों का संचालन हो रहा है। राज्य में पड़ रही गर्मी को देखते हुए शिक्षक संगठन इसका विरोध भी कर रहे थे। इसके बाद स्कूली शिक्षा विभाग स्कूल टाइम में बदलाव करने जा रही है। अगले 1 से 2 दिनों में इसके निर्देश जिला में भेज दिए जाएंगे और अगले सप्ताह सोमवार से नई टाइमिंग पर स्कूल चलने लगेंगे। उधर अखिल Jharkhand प्राथमिक शिक्षक संघ के प्रदेश अध्यक्ष वीरेंद्र चौबे के नेतृत्व में एक विशिष्ट मंडल शिक्षा सचिव राजेश शर्मा से मिलकर विद्यालय संचालन अवधि में बदलाव करने की मांग की। लू लगने से स्कूल के कई छात्र छात्राएं हुए बेहोश। Jharkhand में लगातार दूसरे दिन बुधवार को जिले में लू का कहर देखने को मिला। गढ़वा में विभिन्न स्कूलों के 3 छात्र छात्राएं लू और गर्मी की चपेट में आने से बेहोश हो गए। बच्चों के बेहोश होने से स्कूलों में अफरा तफरी की स्थिति रही। घटना के बाद बच्चों के परिजनों को सूचना दी गई। बच्चों के होश आने के बाद उन्हें परिजनों को सौंप दिया गया। बता दें, भवनाथपुर प्रखंड अंतर्गत मिडिल स्कूल अर्सरी के छठी क्लास के छात्र रितेश कुमार गर्मी के कारण क्लासरूम में ही बेहोश हो गया। इससे क्लासरूम में अफरा तफरी मच गई। इसकी सूचना परिजनों को दी गई। सूचना पर बच्चों की मां स्कूल पहुंची। होमगार्ड के चयन से संबंधित मेधा सूची होगी जारी। Ranchi जिला में होमगार्ड के चयन से संबंधित मेधा सूची Ranchi जिला की वेबसाइट पर जल्द ही अपलोड की जाएगी। उम्मीदवार ranchi.nic.in पर मेधा सूची को देख सकते हैं। 6 अप्रैल 2022 को स्थापना समिति की बैठक में मेधा सूची को लेकर जिला की वेबसाइट पर अपलोड किए जाने का निर्णय लिया गया। बैठक में उपायुक्त Ranchi श्री छवि रंजन, ग्रामीण एसपी, कमांडेंट होमगार्ड एवं अपर जिला दंडाधिकारी विधि व्यवस्था उपस्थित थे। जिला की वेबसाइट पर मेधा सूची अपलोड किए जाने की तिथि से दावा आपत्ति के लिए एक सप्ताह का समय भी मिलेगा। जिन उम्मीदवारों को किसी तरह की दावा आपत्ति हो वह इस सप्ताह के भीतर आवेदन दे सकते हैं। Jharkhand पंचायत चुनाव 53,480 बूथों पर 1,38,000 बैलेट बॉक्स में डाले जाएंगे वोट। Jharkhand में पंचायत चुनाव को लेकर तैयारियां पूरी कर ली गई है। चुनाव की तारीखों की घोषणा के साथ आयोग की तैयारियां सभी जिलों में क्रियान्वयन होने लगेंगी। चुनाव आयोग की टीम पिछले कई माह से तैयारियों में जुटी हुई है। राज्य के पास अपनी मतपेटियों की उपलब्धता पर्याप्त नहीं होने के कारण उत्तर प्रदेश से 46,270 मतपेटी मंगाई गई है। बता दें, मुखिया, ग्राम पंचायतों के वार्ड सदस्य, पंचायत समिति के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के सदस्य और जिला परिषद के क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों के सदस्यों की सभी संख्या मिलाकर 63,701 जनप्रतिनिधियों का चुनाव मतपत्रों के जरिए होगा। इसके लिए चुनाव आयोग ने राज्य में 53,480 मतदान केंद्र तैयार कर लिए हैं। इन मतदान केंद्रों में 1,38,000 मतपेटियों में वोट डाले जाएंगे। आंगनवाड़ी सेविकाएं लेंगी 3 तक के बच्चों की स्पेशल कक्षाएं। कोविड के कारण राज्य के स्कूल 2 साल तक बंद रहे। इससे पढ़ाई को हुए नुकसान की भरपाई के लिए राज्य के सरकारी स्कूलों में कक्षा 3 तक के 15 लाख बच्चों के लिए सरकार अतिरिक्त कक्षा संचालन करेंगी। बच्चों को स्कूल के अलावा 2 घंटे अलग से आंगनवाड़ी केंद्रों में पढ़ाया जाएगा। यहां आंगनवाड़ी सेविकाएं बच्चों को पढ़ाएगी। यह निर्णय मंगलवार को मुख्य सचिव सुखदेव सिंह की अध्यक्षता में अधिकारियों की हुई बैठक में लिया गया। बता दें, राज्य के सरकारी विद्यालय में कक्षा 3 तक लगभग 15 लाख बच्चे नामांकित हैं। स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग इसे लेकर प्रस्ताव तैयार करेगा। Jharkhand में नई खेल नीति का प्रस्ताव तैयार। Jharkhand सरकार खिलाड़ियों को सरकारी नौकरी में 2% का क्षैतिज आरक्षण देगी। वहीं शैक्षणिक संस्थानों में दाखिला के लिए खिलाड़ियों के लिए 3% आरक्षण का प्रावधान होगा। Jharkhand सरकार ने नई खेल नीति 2022 का प्रस्ताव तैयार कर लिया है। इसे कैबिनेट की मंजूरी के लिए भेज दिया गया है। अगली कैबिनेट में यह प्रस्ताव आने की संभावना है। बता दें, प्रस्ताव में स्वास्थ्य Jharkhand, खुशहाल Jharkhand की दृष्टि रखी गई है। साथ ही देशज व पारंपरिक खेलों को बढ़ावा देने की बात भी कही गई है। जेएसएससी नियुक्ति में Jharkhand से ही 10वीं 12वीं अनिवार्यता पर हुई सुनवाई। जेएसएससी की संशोधित नियमावली के खिलाफ दाखिल याचिका पर Jharkhand हाईकोर्ट में बुधवार को सुनवाई हुई। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और एसएन प्रसाद की अदालत में सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने इससे संबंधित पूरे रिकॉर्ड का अवलोकन करने के बाद राज्य सरकार से कई सवाल पूछे। अदालत ने कहा कि किस आधार पर राज्य सरकार ने सामान्य वर्ग के लिए 10वीं और 12वीं की परीक्षा राज्य के संस्थानों से ही पास करने की शर्त लगाई है और भाषा के पेपर से हिंदी और अंग्रेजी को बाहर कर दिया गया है। इस मामले में राज्य सरकार की ओर से वरीय अधिवक्ता मुकुल ने पक्ष रखते हुए कहा कि वह स्वयं इस मामले से संबंधित दस्तावेज को देखना चाहेंगे और अधिकारियों के साथ बैठक कर उचित सलाह लेंगे। उनकी ओर से इसके लिए समय की मांग की गई, जिसे अदालत ने स्वीकार कर लिया। मामले की अगली सुनवाई 27 अप्रैल को होगी। होमगार्ड जवान लड़ सकेंगे पंचायत चुनाव, पारा शिक्षक नहीं। होमगार्ड के वैसे जवान जो ड्यूटी में नहीं हैं वे पंचायत चुनाव लड़ सकेंगे। वहीं सरकारी विभागों, कार्यालयों में कार्यरत सरकारी कर्मियों के अलावा अनुबंध पर कार्य करने वाले कर्मी पंचायत चुनाव नहीं लड़ सकेंगे। इनमें पारा शिक्षक, आंगनबाड़ी सेविका, सहायिका आदि शामिल हैं। राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा पंचायत चुनाव में उम्मीदवार बनने को लेकर इससे संबंधित दिशा निर्देश सभी उपायुक्तों व संबंधित पदाधिकारियों को जारी किया गया है। राज्य निर्वाचन आयोग के अनुसार होमगार्ड के जवानों की सूची प्रशिक्षण के बाद तैयार की जाती है और जब राज्य सरकार को उनकी सेवा की जरूरत पड़ती है तो उस सूची से निकाल कर उन्हें ड्यूटी पर लगाया जाता है। उन्हें कार्यरत अवधि के लिए दैनिक भत्ता का भुगतान होता है।
14 अप्रैल को Ranchi पहुंचेगी अढ़ाई आखर प्रेम का। आज़ादी के 75 साल के मौके पर भारतीय जन नाटक संघ की पहल पर राष्ट्रीय सांस्कृतिक यात्रा निकाली जा रही है। इसका नाम अढ़ाई आखर प्रेम का है। भाईचारों को बढ़ावा के लिए संत कबीर ने महान संदेश अढ़ाई आखर प्रेम का के साथ सांस्कृतिक यात्रा का आगाज छत्तीसगढ़ के रायपुर से हो रहा है। बता दें, रायपुर से निकलकर यह यात्रा 13 अप्रैल को गढ़वा के रास्ते Jharkhand सीमा में प्रवेश करेगी। यह यात्रा मेदिनीनगर होते हुए 14 अप्रैल को Ranchi पहुंचेगी। Ranchi में सिद्धू कान्हू, नीलांबर पीताम्बर और महात्मा गांधी की प्रतिमा पर माल्यार्पण के बाद मोराबादी स्थित डॉक्टर रामदयाल मुंडा जनजातीय शोध संस्थान में शाम 6 बजे से सांस्कृतिक आयोजन होगा। इस आयोजन में मशहूर किसागो कफिल जाफरी राष्ट्रीय एकता विषय पर किसागोई करेंगे। Jharkhand में कोरोना के एक भी नए केस नहीं मिले हैं, जबकि 16 मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 38 है। भारत में कोरोना के 1086 नए केस मिले हैं, जबकि 1198 मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कोरोना के कुल एक्टिव केस की संख्या 27,747 है। खूंटी में पत्थरबाजी मामले में शहर को 5 जोन में बांटा। खूंटी शहर में दो समुदाय के बीच झड़प के बाद तनावपूर्ण स्थिति को देखते हुए पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी काफ़ी बढ़ गई है। डीसी ने स्थिति नियंत्रण में रखने के लिए सुरक्षा के दृष्टिकोण से शहर को 5 जोन में बांटा है। प्रत्येक जोन में एक एक मजिस्ट्रेट की तैनाती की गई है। वहीं हर मजिस्ट्रेट के साथ 20-20 सुरक्षाकर्मी तैनात किए गए हैं। इन मजिस्ट्रेट को ड्रोन कैमरा देते हुए क्षेत्र को ड्रोन सर्विस लाइन्स पर रखा गया है। साथ ही पूरे क्षेत्र की निगरानी रखी जा रही है। धार्मिक जुलूस निकाले जाने को लेकर बुधवार की सुबह दो समुदाय के बीच झड़प होने के बाद शहर में तनावपूर्ण माहौल बन गया है। हार्डकोर नक्सली सूरजनाथ ने लोहरदगा में किया सरेंडर। आत्मसमर्पण नीति नई दिशा के तहत लोहरदगा के बक्सी डीपा स्थित न्यू पुलिस लाइन में बुधवार को माओवादी संगठन के हार्डकोर नक्सली सूरजनाथ खेरवार ने सरेंडर किया। डीसीएसपी के समक्ष नक्सली ने सरेंडर किया है। आत्मसमर्पण के दौरान हार्डकोर नक्सली को फूल और सरकार नीति के तहत दिए जाने वाले राशि में से 1 लाख रुपए का चेक दिया गया। सरेंडर करने के बाद नक्सली सूरजनाथ ने अन्य नक्सलियों से भी बंदूक छोड़ सरकार के मुख्य धारा में जुड़ने की अपील की है। आईटीआई के 727 प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति, 12 से करे आवेदन। राज्य के औद्योगिक प्रशिक्षण संस्थानों आईटीआई में 727 प्रशिक्षण अधिकारियों की नियुक्ति होगी। इसमें 701 नियमित तथा 26 बैकलॉग पद शामिल हैं। Hemant सोरेन सरकार के श्रम नियोजन एवं प्रशिक्षण विभाग के अनुशंसा पर Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने बुधवार को नियमित एवं बैकलॉग पदों के लिए अलग अलग विज्ञापन जारी कर दिया है। इन पदों पर नियुक्ति Jharkhand औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी प्रतियोगिता परीक्षा 2022 के माध्यम से होगी। दोनों श्रेणी के पदों के लिए एक ही परीक्षा ली जाएगी। दिव्यांगता प्रमाण पत्र के लिए कैंप के अलावा अंचल कार्यालय में भी जमा होंगे आवेदन। दिव्यांगता और यूडीआईडी कार्ड बनाने के लिए अब विभिन्न स्थानों पर आयोजित किए जाने वाले कैंप के साथ साथ सभी अंचल अधिकारी के कार्यालय में भी आवेदन जमा होंगे। इसको लेकर बुधवार को दिव्यांगों के दिव्यांगता प्रमाण पत्र बनाने को लेकर समीक्षात्मक बैठक में Ranchi डीसी ने सभी अंचलाधिकारियों को निर्देश दिए हैं। बैठक के दौरान प्रखंडवार इंदिरा गांधी दिव्यांग पेंशन योजना, स्वामी विवेकानंद निःशक्त स्वावलंबन प्रोत्साहन योजना के लाभुकों एवं Ranchi जिला में पंजीकृत दिव्यांग मतदाताओं को चिन्हित करते हुए यूडीआईडी कार्ड बनाने के कार्य प्रगति की समीक्षा की। इसके अलावा नगरी सीओ को सीडीपीओ और बीएलओ के साथ बैठक कर कार्य में तेजी लाने का निर्देश दिया। बिहार Jharkhand के 24 स्टेशन पर टिकट के लिए 80 ऑटोमेटिक वेंडिंग मशीन लगी। पूर्व मध्य रेलवे ने यात्रियों की सुविधा के लिए समस्तीपुर समेत बिहार Jharkhand के 24 प्रमुख स्टेशनों पर 80 ऑटोमेटिक टिकट वेंडिंग मशीन की शुरुआत की है। इससे अब यात्रियों को टिकट के लिए लाइन में लगने की जरूरत नहीं होगी। बता दें, पूर्व मध्य रेल के मुख्य जनसंपर्क अधिकारी वीरेंद्र कुमार ने बुधवार को यह बताया कि पहले चरण में पूर्व मध्य रेलवे के A1 एवं A grade के 24 प्रमुख स्टेशनों पर यह मशीन लगाई गई है। उन्होंने बताया कि इस मशीन के माध्यम से रेल यात्री टिकट काउंटर पर बिना लाइन में लगे अनारक्षित टिकट खरीद कर यात्रा कर सकते हैं। कोडरमा के तस्करों के पास मिला 3 केजी अफीम। कोडरमा जिले के रास्ते पंजाब के लुधियाना में अफीम की तस्करी करने जा रहे दो अपराधियों को पुलिस ने 3 किलो 200 ग्राम अफीम के साथ पकड़ने में सफलता पाई है। गिरफ्तार तस्करों में नीतीश कुमार पिता मोहन दांगी निवासी अमीन थाना गिदौर और मास्टर बलराम पिता महेश साहू निवासी बारी साखी थाना गिदौर चतरा शामिल हैं। सुभाष चंद्र जाट ने संभाला देवघर के नए एसपी का पदभार। देवघर जिले के नए एसपी सुभाष चंद्र जाट ने बुधवार की दोपहर पदभार ग्रहण कर लिया। उन्होंने यह पदभार निवर्तमान एसपी धनंजय कुमार सिंह से लिया है। पदभार ग्रहण करने के बाद पत्रकारों से बात करते हुए नए एसपी श्री जाट ने कहा कि निवर्तमान एसपी द्वारा छोड़े गए साइबर अपराधियों के खिलाफ मुहिम को आगे बढ़ाना और जिला को अपराध मुक्त बनाना उनकी पहली प्राथमिकता होगी। बता दें कि इससे पूर्व श्री जाट जमशेदपुर के सिटी एसपी थे। खूंटी डीसी की अपील, लोग शांति बनाए, ड्रोन से होगी निगरानी। खूंटी शहर के दो जगहों पर पत्थरबाजी मामले में डीसी शशि रंजन ने लोगों से शांति बनाए रखने की अपील की है। साथ ही ड्रोन कैमरे से निगरानी की बात कही है। उन्होंने कहा है कि पुलिस प्रशासन की मुस्तैदी के बाद स्थिति नियंत्रण में है। उन्होंने जिलावासियों से सहयोग की अपील की है ताकि क्षेत्र में शांतिपूर्ण माहौल बना रहे।
वित्तीय वर्ष 2021-22 में 107% वाणिज्य कर का संग्रह। आराधना। वाणिज्य कर विभाग के सचिव आराधना पटनायक ने कहा है कि विभाग ने वित्तीय वर्ष 2021-22 में कुल 19,750 करोड़ वाणिज्य कर संग्रह कर लिया है, जो तय लक्ष्य का 107% है। वित्तीय वर्ष 2021-22 में 18,422 करोड़ का लक्ष्य निर्धारित किया गया था। उन्होंने बताया कि वित्तीय वर्ष 21-22 में जो कर संग्रह किया गया है वह वित्तीय वर्ष 20-21 के 16,147 करोड़ से 25% अधिक है। विभागीय सचिव आराधना पटनायक बुधवार को मीडिया से बात कर रही थी। धन्यवाद।